हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि Mission buniyad का एग्ज़ाम की डेट शीट आ गई है और एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उसका सैंपल पेपर दिया गया है जिससे आपके टीचर आपसे क्वेश्चंस पूछेंगे। तो आइए उसको स्टार्ट करते हैं। कमेंट्स आए थे कि उसको ज़रूर बताइएगा। तो ये सैंपल पेपर वन है, इसी तरह सैंपल पेपर टू भी है। तो आज हम अभी सैंपल पेपर वन करते हैं। तो क्वेश्चन आसान है, लेकिन आप लोगों को आइडिया होना चाहिए कि किस तरह से क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकते हैं। तो देखो यहाँ पे कुछ बच्चे का नाम, आयु, ये सब लिखा गया है। उसके बाद फर्स्ट क्वेश्चन है, सही शब्द को सही चित्रों के साथ मिलान कीजिए। तो सबसे पहले देखो, अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो क्वेश्चन बहुत ही आसान, आप इजीली इसको कर सकते हैं, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं पतंग। तो पतंग के लिए देखो आप ये वाला मैच कर देंगे। नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे छतरी, छतरी के लिए यहाँ से मैच। उसके बाद है लड़की, तो ये रहा लड़की का मैच। और उसके बाद है नाव, तो ये रहा मैच। तो यहाँ पे देखो पॉइंट्स लिखे गए हैं, टीचर्स इस तरह से आपके यहाँ पर पॉइंट्स लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए क्या कहा गया है, आपको क्या करना है, चित्रों का नाम लिखना है। तो देखो नाम लिखने के लिए सबसे पहले ये क्या हो जाएगा, आम, हम यहाँ पे लिख देंगे आम। सेकंड में देखो क्या है, हाथी। सेकंड में क्या है, बटन, तो पहले हम लिखेंगे बटन। उसके बाद यहाँ पे क्या है, हाथी। और नेक्स्ट क्या है, मछली। तो ये एक सैंपल पेपर है, इसी तरह का पेपर आपके एग्जाम में आएगा, तो आप चेक कर लीजिए। Next question number four, question number four में यहाँ पे आपको एक कहानी दी गई है, उसे पढ़ना है। राजू के स्कूल के पास एक नदी है, वह रोज़ नदी के किनारे पानी में खेलता है, उसे नदी में तैरना पसंद है, उसे मछली पकड़ने में मज़ा आता है। शाम होने पर राजू घर लौट जाता है। तो इसके आंसर देखने हैं, लिखने हैं हमको। तो फर्स्ट है कि राजू के घर के पास क्या है, लिखें। तो यहाँ पर आप लिखेंगे नदी। क्या है, नदी। राजू क्या क्या करता है, पानी में खेलता है, आप लिखेंगे पानी में, ऊपर से आंसर देख सकते हैं आप, खेलता है। उसके बाद उसे तैरना पसंद है, मछली पकड़ना पसंद है, तो कुछ भी आप इसके अंदर लिख सकते हैं। पानी में खेलता है ये ज़रूर लिखेंगे, उसे नदी में तैरता है ये भी लिख सकते हैं, मछली पकड़ता है, ये सब चीज़ें आप लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पर कितने सेब हैं लिखें, तो one two three four five six seven eight nine, तो यहाँ पर लिख देंगे नाइन। अगर दो सेब निकाल दिए जाएँ तो अब यहाँ कितने सेब रह जाएंगे, तो देखो नाइन में से अगर दो माइनस करते हैं तो सेवन हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, दिए गए चित्र में गोलों गोल आकार को गिनकर उनकी संख्या लिखे। तो first second third fourth fifth, तो कितने हैं गोल संख्या, पाँच है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, तो हमें हल करना है, जोड़ना है। सात में दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ। इसी तरह से दो में चार जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा, और एक और एक कितना हो जाएगा, दो। आसान है इसलिए जल्दी जल्दी कर रही हूँ। आठ और सात, देखो हासिल वाला क्वेश्चन है तो कितना हो जाएगा, पाँच, पंद्रह हो जाएगा, एक यहाँ पर हासिल लग जाएगा, तो कितना होगा, तीन चार और एक पाँच। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है घटाव के क्वेश्चन, मतलब कि सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चन। देखो क्या है, फर्स्ट यहाँ पे देखते हैं हम। फर्स्ट में देखो क्या है, आठ में से अगर पाँच माइनस करेंगे तो तीन, आप लाइन लगा के भी कर सकते हैं, मैं जल्दी जल्दी में ऐसे ही कर रही हूँ, मुझे पता है आप लोगों को आता होगा। अब सात में से तीन गए तो बचेगा चार, और एक में से एक गया तो जीरो। नेक्स्ट देखो तीन में से छः, तीन में से छः नहीं जाएगा तो हम यहाँ पे कैरी दे देंगे, यहाँ पर तीन हो जाएगा। तेरह में से छः जाएगा तो कितना बचेगा, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो सात बचेगा। ठीक है, और तीन में से दो गया तो कितना बचेगा, एक बचेगा। ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, राजू के पास पैंसठ रुपये हैं, अगर माँ उसे पच्चीस रुपये और दे देती है, मतलब उसके पास में पैंसठ रुपये हैं, उसको पच्चीस रुपये और मिल जाते हैं, तो क्या होगा, इसके अंदर ऐड होगा। तो अब उसके पास में कितने रुपए हैं, तो देखो यहाँ पे हम ऐड हो जाएगा, ये कैरी लग जाएगा यहाँ से, तो सिक्स और एक सेवन, सेवन और दो कितने हो जाएंगे, नाइन, तो नाइन्टी रुपीज़ हो जाएंगे। हेमा ने बाजार से पैंतालीस रुपये की सब्जियां खरीदी, यदि उसके पास अब चौरासी रुपये थे, यदि उसके पास कुल चौरासी रुपये थे, तो हेमा के पास अब कितने रुपए बचे, तो पहले उसके पास में कितने थे, चौरासी, और पैंतालीस की उसने क्या ले ली, सब्जियां। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस, मतलब कि घटाव हो जाएगा। तो यहाँ पे कैरी लेंगे, कितना हो जाएगा, चौदह, और ये क्या बन जाएगा, सात। तो चौदह में से पाँच गए तो कितने बचा, छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो नौ बचेगा यहाँ पे। ठीक है, अब सात में से चार गए तो कितना बचेगा, तीन, तो थर्टी नाइन हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब इसका सेकंड पेपर के लिए हम सेकंड वीडियो बनाएंगे। Thank you.